मेरी कुछ सब्सक्राइबर हैं जो फर्स्ट टाइम मॉम बनने वाली हैं, उनकी सबसे ज़्यादा इस चीज़ को लेकर कमेंट्स आ रही हैं। उनको शायद किसी ने बता दिया है कि Normal Delivery के अंदर बहुत ज़्यादा पेन होता है। इस केस में वो अपना प्लान चेंज करना चाहती है और वो चूज करना चाहती है कि क्या वो Normal Delivery को सेलेक्ट करें या फिर वो C-section को सेलेक्ट करें। देखिए गाइज, मैंने सिर्फ मेरी एक बार डिलीवरी हुई है और मैंने सिर्फ Normal Delivery को एक्सपीरियंस किया है। तो इस वीडियो के अंदर जो भी मेरा Normal Delivery का एक्सपीरियंस रहा, मेरी सब्सक्राइबर ने क्या एक्सपीरियंस किया, उन बातों को बताऊंगी। और साथ ही साथ मेरी, अ, मेरी देवरानी वगैरह हैं, जेठानी है, इन लोगों की C-section हुए थे। तो C-section के दौरान क्या, किस तरीके के प्रॉब्लम्स को फेस किया इन्होंने, किस तरीके का उस दौरान पेन होता है, क्या होता है, पूरी स्टोरी एक साइड Normal Delivery की, एक साइड C-section की, मैं यहाँ इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। और वीडियो अगर आपने कंप्लीट देख लिया तब आप पर्सनली ज़रूर आप डिसाइड कर लेंगे कि आपको C-section सेलेक्ट करना है या फिर Normal Delivery सेलेक्ट करना है। तो चलिए आपके सिलेक्शन को थोड़ा सा आसान बनाते हैं। तो चलिए, मैं हूँ आपके साथ श्वेता और मैं आप सबके साथ अपनी इस चैनल पर pregnancy को शेयर करती हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा बेटा जो है वो तीन साल का है। अब यहाँ पे इस वीडियो के अंदर मैं चर्चा करने वाली हूँ मेरी जो सब्सक्राइबर जो जिनकी ऑलरेडी एक बार इस तरीके के कमेंट्स भी आते हैं कि पहली बार उन्होंने C-section करवा लिया है, दूसरी भी डिलीवरी होने वाली है, तो उनको क्या करवाना चाहिए, Normal Delivery या C-section करवाना चाहिए। देखिए, अगर आप, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप Normal Delivery करवाना चाहती हैं या फिर आप C-section करवाना चाहती हैं। और दूसरी चीज़ आपके डॉक्टर के ऊपर भी डिपेंड करता है, क्योंकि जो डॉक्टर हैं आपके वो आपकी मेडिकल रिपोर्ट्स को देखकर ही आपसे कुछ कह पाते हैं कि आपकी C-section कराई जाएगी या नॉर्मल करवाई जाएगी, तो वो आप उसके लिए डॉक्टर से बात कर लीजिएगा। अब हम उन सभी महिलाओं के लिए बात करते हैं जो थोड़ा सा कंफ्यूज हैं और जिनको सिलेक्शन करना है। देखिए, अगर Normal Delivery, पहली बात मैं ये बता दूं कि जब आपकी pregnancy स्मूथ चल रही होती है, सारे रिपोर्ट सही होते हैं, आपका हीमोग्लोबिन लेवल सही होता है, आपका बीपी सही होता है और आपका मूड भी अच्छा रहता है, इस केस में अग, और अगर आप नेचर से थोड़ी सी स्ट्रांग महिला हैं, इस केस में Normal Delivery आपकी आसानी से हो जाती है। लेकिन वही दूसरी केस, अगर आप बहुत डरने वाली हैं, आपका हीमोग्लोबिन लेवल अच्छा नहीं है, आपके रिपोर्ट्स के अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएशंस है, बहुत ज़्यादा चढ़ाव उतराव है, आप pregnancy के दौरान बैलेंस डाइट भी कई बार नहीं ले पाई हैं, इस कारण भी या कुछ ना कुछ आपको प्रॉब्लम आ रही है, कॉम्प्लिकेशंस हैं आपकी pregnancy के अंदर। जैसे कि मेरी कुछ सब्सक्राइबर ने बताया उनको थायराइड की समस्या थी, किसी ने बताया कि उनको बीपी की प्रॉब्लम थी, बीपी ज़्यादा हाई हो जा रहा था बहुत बार, किसी ने बताया उसका वेट बहुत ज़्यादा पुट ऑन हो चुका है, किसी ने कुछ और बताया, किसी ने शुगर की समस्या बताई, अलग अलग तरह की चीज़ों को मेरी सब्सक्राइबर ने मुझसे बताया। इन सब केस में उनको C-section करवाना पड़ा। तो ये एक चीज़ होता है कंपलसरी करवाना, यानी कि आप किसी प्रॉब्लम में हो और आपकी Normal Delivery बिल्कुल भी नहीं कराई जा सकती है, इस केस में आपने C-section करवाया तो ये तो समझ में आता है। लेकिन अगर आपके पास Normal Delivery के चांसेस हैं और Normal Delivery के डर से आप भाग के C-section करवाती हैं, तो उस केस में क्या-क्या ड्रॉबैक्स होता है, यहाँ पे मैं बात करना चाहूँगी उस बारे में।
देखिए, Normal delivery ऐसी प्रक्रिया है जिसमें तीन तीन चार घंटे से लेकर चौबीस घंटे के बीच में पेन होता है। किसी किसी अगर आप जिनको भी बच्चे हो चुके हैं, एक या दो जितने भी बच्चे हो चुके हैं, उनसे अगर आप पूछती हैं कि आपको कितना दर्द हुआ Normal delivery के अंदर, जि, जिनको बहुत कम समय के अंदर डिलीवरी हो गई तीन चार घंटे के अंदर, तो वो आपको बताएंगे कि ज़्यादा दर्द नहीं हुआ। लेकिन वही महिला अगर जिनको दस घंटे, बारह घंटे या चौबीस घंटे तक labor pain के अंदर रही, उनसे अगर आप पूछोगे कि कितना आपको दर्द हुआ, वो बोलेंगे बहुत सारा दर्द हुआ। तो कहने का मतलब अगर एक यूनिट की बात किया जाए तो वो 57 डेल होता है। मैं मेरी बात बताऊं तो मुझे Normal delivery के अंदर बहुत दर्द नहीं हुआ, क्योंकि मेरी डिलीवरी तीन साढ़े तीन घंटे के अंदर हो गई। क्यों? क्योंकि जब से मुझे labor pain आ रहा था मैं खड़ी थी और मैं टहल रही थी। इसके लिए भी आपके अंदर कॉन्फिडेंस चाहिए, एक दर्द के समय में खड़ा रहना और टहलते रहना। अगर आप ये सेम चीज़ को रिपीट करती हैं ना, तो इस केस में क्या होता है कि बहुत जल्द आपकी भी डिलीवरी हो जाएगी, Normal delivery, और आपको भी ज़्यादा दर्द नहीं होगा। बहुत सारी महिलाएं हैं जिनका labor pain आता है वो बेड पे पड़ जाती है, तो बेड पे पड़ जाती है तो उनका labor pain भी बेड पे ही पड़ा रहता है, वो दर्द लगातार रहता है, आठ घंटे, दस घंटे, बारह, चौबीस घंटे, किसी किसी का नेक्स्ट डे तक दर्द रहता है। फाइनली Normal delivery भी नहीं हो पाती है और C-section करना पड़ता है। अब है यहाँ पे हम ये चीज़ें जानेंगे, C-section के ड्रॉबैक ये होते हैं कि जब आप एक बार C-section करवा लेते हैं, इसके बाद मोस्टली तीन महीने तक डॉक्टर्स आपको थोड़ा सा बेड रेस्ट की बोलते हैं। आप अपने बच्चे को भी ढंग से कैरी नहीं कर पाते हो। डिलीवरी के दस पंद्रह दिन तक भी आप गोद में लेना बहुत मुश्किल है, उसको बहुत मुश्किलों का सामना करके या फिर कोई और गोद में लेता है, उस केस में जो बच्चे की माँ होती है वो उसको दूध पिलाती है, तो बच्चा भी कैरी करना मुश्किल होता है C-section के केस में। लेकिन अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो ऑब्वियस सी बात है आप C-section करवाइए, क्योंकि C-section के अंदर माँ और बच्चा दोनों को सुरक्षित बचाया जाता है। अब है कि Normal delivery अगर सारी सिचुएशन फेवर में है तो दर्द के कारण मत घबराइए, क्या पता आप भी वो लकी पर्सन हो जिसकी डिलीवरी तीन चार घंटे के अंदर हो जाए और आपको पता ही नहीं चले कि आपकी Normal delivery हुई और ज़्यादा आपको दर्द का सामना नहीं करना पड़े। I think guys इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया और अब तो आप सेलेक्ट कर ही सकती हैं कि आपको Normal delivery करवानी है या C-section करवानी है। Thanks for watching, मिलती हूँ मैं आप सबसे कल की वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.